Hello students, welcome you again on my channel E-Learning with Suman. Today we are going to discuss about worksheet number 69. Subject हमारा English है बच्चों, क्लास हमारी 10th और जो हमारी वर्कशीट है 24 ऑफ दिसंबर की हमारी वर्कशीट है थर्सडे की। आज हम जो हमारी वर्कशीट का टॉपिक है the tale of the cust the tale of custard the dragon, जो हमारी poem है फर्स्ट फ्लाइट हमारी बुक की poem है the tale of custard the dragon. क्या नाम है हमारी poem का बच्चों? The tale of custard the dragon. Read the extract below and answer the question that follow. अब देखो ये हमारी poem है। पहले फर्स्ट ऑफ ऑल हम poem के बारे में थोड़ा इंट्रोडक्शन ले लेते हैं। जो पो-, poem है the tale of custard the dragon, इसे ये क्या है? ये एक बैलेड है। क्या है? एक बैलेड। बैलेड फॉर्म में लिखी गई है। बैलेड पोइट्री की ही एक फॉर्म होती है ballad. The tale of custard dragon is a ballad है, ठीक है। इट इज ह्यूमरस poem है। ह्यूमरस होता है मतलब हास्यप्रद, ठीक है। ह्यूमरस poem है और किसके बारे में है? अबाउट ए कावर्डली ड्रैगन, जिसका नेम था कस्टर्ड। ड्रैगन है जिसका नेम कस्टर्ड है। जो कस्टर्ड है वो क्या है? वो बलिंडा का पेट है। बलिंडा एक गर्ल है, ठीक है, एक लेडी मान लो एक गर्ल है। बलिंडा है जो एक गर्ल है और उसके पास पेट है, उसके फोर पेट हैं। Custard is a pet of Belinda, a little girl who lives in a little white house with her pets. Belinda जो है एक लिटिल गर्ल है जो अपने वाइट हाउस में रहती है अपने पेट्स के साथ। उसके पास देखो, she had a black kitten named Ink. उसके पास देखो, पहले मैं है ना आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे रही हूँ poem का। जो बलिंडा नाम की लड़की है उसके पास फोर पेट्स है। She had a black kitten, एक किटन है जिसका नेम क्या है? इंक है। जिसका नेम क्या है? इंक। किटन का नेम है इंक। ग्रे माउस है जिसका नाम ब्लिंक है। माउस, माउस का नाम क्या है? ब्लिंक है। और एक येलो डॉग है उसका नाम है मस्टर्ड। येलो डॉग का क्या नाम है बलिंडा के? मस्टर्ड। और एक कावर्डली ड्रैगन है उसका नाम है कस्टर्ड। जो कावर्डली ड्रैगन मतलब उसको नाम कावर्डली क्यों बोला गया है? क्योंकि वो हमेशा बेचारा शांत सा चुप सा रहता था, डरा डरा सा रहता था सबसे। जैसे बलिंडा के फोर, उम, पेट है इंक, किटन, ब्लिंक, माउस और जो मस्टर्ड क्या है डॉग है, येलो डॉग है। ये जो तीनों है ये हमेशा मतलब अपनी ऐसे, उम, जो बोस्ट होता ना, बोस्ट, ढींगे मारना, ढींगे हाँकते रहना कि हम ऐसे हैं, हम इतना पावरफुल हैं, इतने पावरफुल हैं, ये करते रह-, रहते हैं। लेकिन जो ड्रैगन है वो हमेशा कभी भी अपनी ढींगे नहीं मारता, कभी भी अपनी मतलब स्ट्रेंथ नहीं बताता कि मैं ये कर सकता हूँ, ये कर सकता हूँ, इसलिए और ये हमेशा डरता है, तो इसलिए कावर्डली कस्टर्ड बोला गया है। लेकिन एक दिन क्या होता है अचानक से, the poet says that all of them are very brave except the dragon. सारे क्या हैं, बहुत ब्रेव हैं ड्रैगन को छोड़कर। जो अदर हैं वो अपने आप की अपनी तुलना करते हैं compared with animals like bear, tiger. जो अदर इसके पेट हैं वो तुलना करते हैं कि हम तो किसके बराबर है, बियर के बराबर है, टाइगर के बराबर है। ड्रैगन है जो वेरी टिमिड, ड्रैगन जो बहुत कायर है और वो हमेशा बस क्या मांग करता है, he always demands a safe place for himself, कि मुझे सिर्फ एक सेफ केज चाहिए। ठीक है, देखो अभी हम यहाँ से अपना थोड़ा सा समझ आ गया होगा आप लोगों को समरी, लेकिन लास्ट में क्या होता है, एक पायरेट घुस आता है इनके घर में, एक डाकू चोर घुस आता है, तो उसका सामना ड्रैगन ही करता है। जो ये बोस्टफुल थे, जो ये ढींगे मारते थे, ये छिप जाते हैं, ये कुछ भी नहीं कर पाते हैं। देखो, Belinda was as a brave as a barrel full of bears. जो बेलिंडा है, so now the poet explain the inner strength of the bravery of various character of the poem. He says that Belinda was as brave. Belinda जो थी अपने आप को क्या मानती थी, was as brave as a barrel full of bears, मतलब ऐसा मानती थी कि Belinda was as brave as a group of bear. जित मतलब बेलिंडा में इतनी शक्ति थी, इतनी बहादुर थी बेलिंडा, जितने की एक ग्रुप ऑफ बियर्स में स्ट्रेंथ होती है। And Ink and Blink were so brave that, और इंक और ब्लिंक भी इतने बहादुर थे, so brave that they could hunt lions, कि वो लॉयन को भी क्या कर सकते थे, हंट, लॉयन का भी शिकार कर सकते थे। So here he was shown the bravery of kitten and the, इस प्रकार वो यहाँ पर ब्रेवरी दिखाती है किटन की और लिटिल माउस की, that could hunt even a lion, मतलब जो एक लॉयन का भी शिकार कर सकते थे। द डॉग जो मस्टर्ड है, Mustard was as brave as tiger in a rage. Mustard में तो इतना गुस्सा था जितना गुस्सा किसमें होता है, जितना टाइगर में होता है। रेज क्या होता है, रेज होता है गुस्सा, मतलब इतना एंगर, इतना गुस्सा था कि वो क्या कर सकता था, इतना टाइगर के जितना बहादुर था। But Custard cried for a nice safe cage, लेकिन कस्टर्ड हमेशा किसकी मांग करता था, Custard the dragon was not brave, he was so afraid of everything. वो हमेशा चीज़ों से डरा रहता था, मतलब वो तो हमेशा बस क्या कहता था, मैं बहादुर नहीं हूँ, ब्रेव नहीं हूँ, अफ्रेड डरता था of everything that he always demanded a safe cage, हमेशा एक सेफ केज की डिमांड वो करता रहता था, मतलब सुरक्षित पिंजरे की मांग, बस मुझे शांति से एक पिंजरे में रहना है, ऐसी मांग कौन करता था, Custard. Belinda tickled him, Belinda tickled him, she tickled him unmerciful. Tickled होता stroke, here it means to tease, मतलब टीज करना। टिकल्ड को हम, टिकल से हमारा यहाँ पर मीनिंग क्या है, टीज। बेलिंडा उसे हमेशा टीज करती, खिंचाती रहती थी। She tickled him unmerciful, unmerciful होता क्रूल, वो हमेशा मतलब उसे दयालुता से नहीं, क्रूरता से, क्रूरता से उसे हमेशा टिकल करती थी, टीज करती थी, खिंचाती थी। Ink Blink and Mustard they rudely called him Percival. और जो इंक था, किटन था, ब्लिंक माउस था, मस्टर्ड डॉग था, वो भी हमेशा उसके साथ कैसा बिहेव करते थे, वो भी उसे पार्सिवल बोलते थे। पार्सिवल, जो पर्सिवल है वो क्या होता है, Percival a knight in King Arthur's court, मतलब एक नाइट होता है जैसे किंग के कोर्ट में, इसलिए उसे पर्सिवल बोलते थे रूडली हमेशा।
दे ऑल सेट, मतलब मजाक उड़ाते थे उसका हमेशा। They all sat laughing in the little red wagon. Wagon है यहाँ पर उनकी जो एक लाल रंग की गाड़ी है उसमें वो हमेशा बैठे होते थे लाल रंग की गाड़ी में और उसका मजाक उड़ाते थे हमेशा। एट द रिलियो ट्रूलियो कावर्डली ड्रैगन, मतलब छोटा सा मोटा सा सच्चा सा और कायर सा ड्रैगन, मतलब हमेशा उसका क्या क्या मजाक उड़ाते थे। हम कह देते ना छोटे बच्चे को तो छोटा सा बच-, प्यारा सा बच्चा है, इस प्रकार वो हमेशा उसका च-, रिलियो सच्चा सा, ट्रूलियो छोटा सा सच्चा सा और कावर्डली कायर सा ड्रैगन कहकर उसका हमेशा वो मजाक उड़ाया करते थे। मतलब इंक ब्लिंक और जो ये मस्टर्ड थे और बलिंडा भी उसका हमेशा मजाक उड़ाती थी। लेकिन एक्चुअली में फिर क्या होता है, देखो जो आगे तो इसमें नहीं दिया गया है, अ, सम पोएम में, लेकिन आगे क्या होता है कि एक दिन एक पायरेट आ जाता है गन लेके, तो ये सारे इंक ब्लिंक और जितनी मतलब बोस्टफुल ढींगे मारते थे कि मैं लोयन की जितनी ताकत है, टाइगर के जितने गुस्सा मेरे अंदर, तो ये सारे छिप जाते हैं और ड्रैगन ही क्या करता है, ड्रैगन ही उस पायरेट को निगल जाता है। मतलब उसने ही हिम्मत दिखाई लास्ट में, फिर इसकी प्रेज करते फिरते हैं सारे। तो ये है पोएम। देखो नेक्स्ट देखो अब आगे जो हमें क्वेश्चन पूछे गए हैं, the fact that Ink and Blink chased lion tell us that they are. The fact that Ink and Blink chased lion मतलब शेर को भी पछाड़ सकते, शेर का भी पीछा कर सकते, tell us that they are courageous की वो साहसी थी। ए करेजियस ये क्या दिखाता है कि वो तो बहुत साहसी थे, शेर का भी पीछा करते हैं। What is the rhyme scheme of the stanza. अब देखो इसकी जो राइमिंग स्कीम है वो क्या है, मैंने आप लोगों को बता रखी है कि हम एक स्टेंजा की राइमिंग स्कीम हमें निकालनी है तो किस प्रकार निकाल सकते हैं हम। जैसे देखो बियर्स स्टेयर्स तो एक ही है तो इसको हम ए ए का नाम दे देते हैं। Mustard was as brave as a tiger in a cage rage cage, तो इसको हम बी का नाम देते हैं। ओके नेक्स्ट की देखते हैं, Belinda tickled him से टिकल्ड हिम अनमर्सीफुल फुल वल, ठीक है, मतलब अनमर्सीफुल पर्सिवल, तो ये भी क्या है A A they all sat laughing in the little red wagon dragon B B. तो ये देखो अब ऑप्शन में हमारा ए ए बी बी किसमें है, डी ऑप्शन। तो इसके हमारे आंसर क्या है, फर्स्ट का ए और सेकंड का हमारा डी ऑप्शन। राइमिंग स्कीम क्या है स्टेंजा की, A A B B. Next देखो, what is Custard not likely likely to say. जो कस्टर्ड था वो हमेशा क्या कहना पसंद नहीं करता था, ये कहता था save me, go away, set me free, मुझे अकेला छोड़ दो, सेफ केज दे दो, ये कहता था। आई हैव द पावर, वो कभी ये नहीं कहता था कि मेरे पास बहुत शक्ति है। वो तो क्या करता था, कर, क्या होता था उसको तो अफ्रेड, मतलब डरता था वो तो एवरीथिंग से, afraid from everything. The stanza bring out the characteristics of Ink Blink Mustard and Custard. Ink Blink Mustard and Custard, okay, kitten mouse dog and dragon, yes, Ink Blink Mustard and Custard. वैसे इंक है जो किटन है, ब्लिंक है माउस है, मस्टर्ड है जो डॉग है और कस्टर्ड है जो ड्रैगन है।
नेक्स्ट देखो यहाँ पर इंक ब्लिंक, हम्म, ये आपको पता होना चाहिए। इंक है जो किटन है, ब्लिंक है माउस है, मस्टर्ड है डॉग है और custard dragon. The phrase barrel full of bears tell us that Belinda is brave. मतलब बेलिंडा सो मतलब बैरल फुल ऑफ बियर्स, एक ग्रुप ऑफ बियर्स के अकॉर्डिंग उसमें के जितनी उसमें इक्वल उसमें स्ट्रेंथ थी, तो ब्रेवरी थी, वो तो ब्रेव थी बहुत ज़्यादा, ठीक है, तो ब्रेव आएगा। आगे देखो यही हमारे फाइव क्वेश्चन आज की हमारी वर्कशीट में पूछे गए हैं। वैसे जो पोएम है वह वो बहुत लेंथी है पोएम, तो हम इसकी समरी करेंगे अच्छे से और फिर इनके क्वेश्चन हम अपनी वर्कशीट में कर लेंगे। आज की जो छोटी सी वर्कशीट आई है, ज़्यादा क्वेश्चन इसमें पूछे नहीं गए हैं, लेकिन हमें पोएम को अच्छे से समझना है और इसकी समरी भी हमें लिखनी है। अगर बेटा मैंने आपको पोएम समझाने की कोशिश की है, वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you, have a nice day.